अब्सक्राइब ने पर इसलाम एकम एक नहीं वीडियो में आपका वेलकुम है मेरी पिछली वीडियो में आप लोगे देखा होगा कि हम आई वे हैं नला ब्रिज में और यहां से हम जा रहे हैं एक कबरस्तान देखने के लिए जो के बहुत ही हुपसूरत बनाया हुआ किसी ने और राजदानी के मकाम राजदानी के मकाम पर यहां से तक बने पांच मिन की राहे पर कब्रस्तान है और इससे पहले मैंने सिर्फ वीडियो में देख आखे हैं और आज जाकर भजाते हो देखने वालों यह बिलकुल यह उपर कोटली रोड जाती है और इसके बिलकुल साथ ही एदिने के मेन कोटली रोड पर सुल्तान और नुमान इंतजार करें और जल्दी से हम चलते हैं चलें चलो यह इस कबर्स्तान की इंट्री है और यहां से कबर्स्तान में इंट्री होते हैं इस साइड भी बाग बनाया बहुत उद्यादा खुबसूरत और यह है जी और साइड भी कबरें यह सबसे पहली कबर है जो कि आप कह सकते हैं कि बानी है कबर्स्तान जिन्होंने इस कबर्स्तान को रखा इसकी बन्याद रखी इसको बनाया यह एक नाला होता था जिसको बराई डाल के मट्टी की पूरा फिलप किया और इसको कबर्स्तान के लिए मुक्तस किया और सबसे पहली कबर भी उसी आदमी की थी जिसने ये कबर्स्तान के बनियाद रखी दी और कबर्स्तान बनाया था और जिनका नाम हाजी महम्मद सादक है और आगे इनके बेटे ये सारा सेटप समालते हैं जहां तक मेरी इंफरमेशन है साल के दो सीजन चार-चार लाग से ज्यादा के पूल इस वाग में लगते हैं और यहां के दो प्रापर माली है जिनकी 35-40 जार रप्या तन्हुआ है एक माली की और यह सब कुछ वो मिंटेंग रखते हैं इसके लावा दीगर भी कबरें अगर कोई यतीम है या कोई ऐसा शक्स जो के जिसक पता पता ना हो यह नहीं के जिसे कहते हैं के लावारस उसके लिए भी यह मुक्तिस है कि ज्यादा कबरस्तान में लावारस यह शक्स होती है या लावारस से लाश होती है उनको दफन नहीं करते लेकिन यह वाइद कबरस्तान है जिसके लिए पहले ही मुक्तिस किया गया थ जो के एक लावारस मिली थी लाश लेकिन बाद में बादा चल गया था और वो सबसे पहली उस साइट बे आए ये है ये है ये लिखावा भी आए अजनबी मक्तूल और इस साइड बे ये कबर ही निगा रहे है अभी आप देखें कितने हैं कितने हैं जादा हैं किसी ने बनाया हुआ है और सप्क्रा庭 किसी ने बनाइया हुआ है कोई इस देख कर देख क्या है किए इस अप्रुद्aty नीं सबस्टा आए लेकिन फिर भी आप लोग देखो कितना ज्यादा खुबसूरत है माशा आला मुलब कितल कितल कोस्ग है मुलब कि लेकि अ क्ला सी पेखो किरे तो झोना कितल स्बीकिल झाल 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 क्याया के कि टन झाल कि लृजई डेशी क्याया प्रकिशा, आधिर सुटति, मिल्यूदर क्याय करें दिन झाल धैब क्याया करने मीरी कि शoooo छोगा बड़े दूर लुड़ास यहां पर मान रोडfting एन यहां पर माईक काल खड़ी कते हैं & बास-पंदरा मिन्ट के लिए स्टेक करते हैं और देखते हैं कि इसी बनाने वाले ने क्या उप्सुरू चीज बनाई है बनाना काबलियत नहीं होती है, मैंटेन करना काबलियत होती है कि मैं चीज़ों से गुजरा हूँ मुझे पता है कि मैंटेन करना सबसे जदा मुशकल होता है भी वो देखें ने मुशीन लगाईवी है वो गास इतना मेदान है इसको गास हर रोज कितना कच्रा प्रोडियूस होता है और कितनी यह मैनत वाला काम है और हम सिर्फ आते हैं एक नज़र लगा के पांच मिली पी चले जाते हैं यह कहते हैं हुपसूरत है लेकिन इसके पीछे कितनी मैनत है यह मैनत करने वाला ही जाता है फैर जी काफी लेट हुए वे हैं और सुल्तान ने और नुमान दोनी ने घर जाना है मेरे साथ यह नहीं कि हम साब ने जाना है मुझे उमीद है आज की वीडियो मेरी आप में को पसंद आई होगी अगर आप मेरे चैनल पे ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें गबरु भाई को दें इजाज़त क्योंकि यहां से हमने जाना है जी पलाग का पुल देखने के लिए जो के रास्ते में इपड़ता है हमारी कोशिश है कि जल्द जल्द वहां पे पहुंचे और उसके बाद गर्बे मारे इंटरी क्योंकि प्यास है बुरा अलम समझा एक सर्दी है लेकिन सर्दी नहीं है थोड़ी सी गर्मी लगी भी है और तबियत भी मेरी कुछ ऐसे ही है है जी चलते हैं बहुत ही खुबसूरत जगह है चले सुल्दान बोल बाई